आज के वीडियो का टॉपिक है send new task from Google task to Slack. सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने गूगल टास्क में क्रिएट होने वाले न्यू टास्क की डिटेल से रिलेटेड एक मैसेज सेंड करवा सकते हैं अपने स्लैक के एक पर्टिकुलर चैनल पे, जहां पे आपकी पूरी टीम मौजूद है, जिससे कि आपकी टीम को इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपने कोई न्यू टास्क क्रिएट किया है अपने गूगल टास्क में। इसके लिए हम ऑटोमेट करेंगे गूगल टास्क को स्लैक से with the help of Pabbly Connect. होगा क्या, जैसे ही कोई न्यू टास्क क्रिएट होगा एक ऑटोमेटिक मैसेज सेंड हो जाएगा जिसमें टास्क से रिलेटेड डिटेल्स होंगी, किस पे, स्लैक के एक पर्टिकुलर चैनल पे। कैसे करना है ऑटोमेट, प्रोसेस जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करूँगा अपने वर्कफ्लो को एक नाम देने के लिए और, और एक सिंपल सा नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ Google task to Slack. Simple मैंने नाम दे दिया। आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने तो विंडोज़ आ गई ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है, मैं चाहता हूं कि मेरे गूगल टास्क के अंदर जब भी मैं कोई न्यू टास्क क्रिएट करूं तो ऑटोमेटिकली उस टास्क से रिलेटेड एक मैसेज सेंड हो जाए मेरे स्लैक के एक पर्टिकुलर चैनल पर जिसका नाम है Pabbly टीम। ओके, जहाँ पे मेरी टीम मौजूद है, जिससे कि उन लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि कोई टास्क क्रिएट किया गया है गूगल टास्क में। तो इस तरह का ऑटोमेशन सेट करने के लिए हमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा सबसे पहले गूगल टास्क को। सर्च किया, चूज़ कर लिया गूगल टास्क को। देन ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू टास्क को। ओके, देन उसके बाद कनेक्ट पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए, देन एड न्यू कनेक्शन पे, then sign in with Google पे। देन अपना गूगल अकाउंट चूज़ कर लेंगे जिस गूगल अकाउंट के गूगल टास्क को हम इंटीग्रेट करना चाहते हैं। नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe, connected है गूगल टास्क Pabbly Connect से। देन यहाँ पे टास्क लिस्ट आपको अपनी सेलेक्ट कर लेनी है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरी टास्क लिस्ट है, तीन टास्क लिस्ट है, my task, Pabbly team, team work. तो टीम वर्क वो टास्क लिस्ट है जिसमें मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं कोई न्यू टास्क क्रिएट करूँ तो एक मैसेज सेंड हो स्लैक पे। दैट्स वाई मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आके टीम वर्क नाम का जो मेरा टास्क लिस्ट है वो चूज़ कर लूँगा। एंड अब मैं जैसे ही save and send test request पे क्लिक करूँगा तो रिसेंटली जो भी टास्क मैंने क्रिएट किया होगा अपने किसके अंदर, टास्क के अंदर, गूगल टास्क के अंदर, उससे रिलेटेड डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे मैंने रिसेंटली एक टास्क क्रिएट किया, डेमो टास्क। एक काम करता हूँ, मैं सारे टास्क हटा देता हूँ, एक न्यू टास्क क्रिएट करता हूँ। ऐड अ टास्क पे क्लिक किया, यहाँ पे इस टास्क को मैं टाइटल दे देता हूँ Pabbly Connect एरर, ठीक है। एक सिंपल सा मैंने यहाँ पे टाइटल दे दिया, डिटेल्स में लिखता हूँ Pabbly Connect is not working properly, ठीक है। ये मैंने डिटेल्स में सिंपल सा एक डिस्क्रिप्शन दे दिया। और अब यहाँ पे आ जाता हूँ, ड्यू डेट यहाँ पे मैं इसकी दे देता हूँ next date, okay, sixth of April, ठीक है, कल की डेट। तो ये मैंने इसकी ड्यू डेट दे दी टुमारो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक टास्क जो है, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, आ, कर दिया है, टास्क क्रिएट कर दिया है। चल के अब Pabbly Connect के पास चलते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं save and send test request पे। देन हम चेक करेंगे कि टास्क से रिलेटेड डिटेल्स आती हैं कि नहीं। यस, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है, जितनी तारीख जितने बजे टास्क क्रिएट किया गया वो डेट यहाँ पे। टाइटल जैसा कि आप लोग देख रहे हैं जो मैंने दिया था Pabbly Connect एरर हमारे सामने है। देन नीचे आ जाएंगे तो नोट्स के अंदर हमें डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा जो मैंने ऐड किया था, और नीचे सबसे नीचे हमें ड्यू डेट जो है मिल जाएगी जो कि कल की तारीख है। मींस कनेक्शन एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है Pabbly Connect और गूगल टास्क के बीच में। अब एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, अभी मैंने manually save and send test request पे क्लिक किया, दैट्स वाई रिस्पॉन्स तुरंत रिसीव हो गया, बट ऑटोमेशन सेट हो जाने के बाद ये हर 10 मिनट में वर्क करेगा। जैसा कि लिखा हुआ है, this trigger will check for new data in 10 minutes, okay. तो क्या होगा, ऑटोमेशन सेट हो जाने के बाद जब आप जाके अपने गूगल टास्क में कोई टास्क क्रिएट करोगे तो उस टास्क क्रिएट होने के 10 मिनट के बाद एक मैसेज सेंड होगा आपके स्लैक के चैनल पे, ना कि तुरंत। तो आपको 10 मिनट वेट करना है, देन जाके चेक करना है। चलिए अब नीचे आ जाते हैं, एक्शन क्या करवाना चाहते हैं हम, आगे की प्रोसेस क्या चाहते हैं। मैं चाहता हूँ कि मैसेज सेंड हो स्लैक के एक पर्टिकुलर चैनल पर, तो उसके लिए क्या करना है, एक्शन एप्लीकेशन में चूज़ कर लेना है स्लैक को। सर्च किया, चूज़ कर लिया स्लैक को। देन एक्शन इवेंट में चूज करेंगे सेंड चैनल मैसेज को, कनेक्ट पे क्लिक करेंगे, ऐड न्यू कनेक्शन पे, देन कनेक्ट विद स्लैक पे, देन यहाँ पे लिख देंगे यूजर, सिंपल, देन सेव पे क्लिक कर देंगे, है ना। और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे, अलाउ पे क्लिक करके एक्सेस दे देंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया है और कनेक्टेड है मेरा स्लैक Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे ये हमसे चैनल सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ चैनल की लिस्ट मेरे सामने ओपन हो जाती है। कई सारे चैनल्स मैंने बना के रखे हैं तो वो सारे नाम मेरे सामने आने लगे। तो जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ मेरे चैनल का नाम है Pabbly टीम। तो यहाँ पे मैं सर्च करूँगा P A double B L Y Pabbly team नाम का मेरा चैनल ये रहा। क्लिक करके इसको मैं चूज़ कर लूँगा। सेम नाम है, है ना, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं चूज़ कर लिया है क्योंकि इसी चैनल पे मैं मैसेज सेंड करवाना चाहता हूँ। अब आती है मैसेज की बारी। तो यहाँ पे जिस भी तरह का आप मैसेज सेंड करवाना चाहते हैं वो मैनुअली टाइप कीजिए। तो मैं यहाँ पे मैसेज टाइप करता हूँ हेलो।
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे मैंने एक सिंपल सा मैसेज टाइप कर लिया, hello team, we have a new task, task details, task name, description, due date, thanks. इतना जितना मैंने मैसेज यहाँ पे अभी टाइप किया है ये मेरे हर मैसेज के अंदर सेम रहेगा। जितने भी मैसेज स्लैक पे सेंड होंगे उन सब मैसेज में इतना पार्ट सेम रहेगा। अब जो पार्ट मैं ऐड करूंगा वो अकॉर्डिंग टू टास्क चेंज होगा, जैसे कि टास्क का नाम, डिस्क्रिप्शन, ड्यू डेट। ओके, तो टास्क का नाम, डिस्क्रिप्शन, ड्यू डेट, सारी डिटेल्स ऊपर पहले ही मिल चुकी हैं। तो इन डिटेल्स को यहाँ पे हम आगे ऐड करना चाहते हैं, है ना, जो ब्लैंक स्पेस मैंने छोड़ा है उसके अंदर। तो ऐड करने के लिए क्या करना है, ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करना है, स्पेस देना है, देन नीचे ऑप्शन आएगा आपके सामने गूगल टास्क का, क्लिक कीजिए उस पर सारा डेटा ओपन हो जाएगा। टास्क नेम फाइंड कीजिए, ये रहा टाइटल, Pabbly Connect error, click करके ऐड कर दीजिए। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसको कहते हैं मैपिंग। जितनी इजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि इसका फ़ायदा ये है कि नेक्स्ट टाइम आप जब ये ऑटोमेशन सेट कर चुके होंगे और आप जाके अपने गूगल टास्क में कोई न्यू टास्क क्रिएट करेंगे और जो भी आप उस टास्क को नाम देंगे तो उस टास्क का जो भी टाइटल होगा ऑटोमेटिकली वो टास्क नेम के आगे आके यहाँ पे ऐड हो जाएगा, जो भी नाम होगा। अभी Pabbly Connect एरर नाम है, ये हमने मैप कर दिया। नेक्स्ट टाइम जो भी आप अपने टास्क को नाम देंगे वो यहाँ पे आके खुद ब खुद चेंज हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा। तो मैप करने से डेटा ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है, चेंज हो जाता है। That's how mapping is important, ठीक है। इसी तरह से डिस्क्रिप्शन भी हम मैप कर देंगे। तो डिस्क्रिप्शन ये मिल गया हमें, Pabbly Connect is not working properly. Then due date भी हमारे पास है, गूगल टास्क पे जाएंगे, ये मिल गया ड्यू डेट, क्लिक करके मैप कर दिया। सिंपली अब नीचे आके हम क्लिक करेंगे save and send test request में। यहाँ पे अगर आप, अ, इमेज कोई सेंड करना चाहते हैं तो यूआरएल ऐड करवा सकते हैं। आप किस नाम से मैसेज सेंड करवाना चाहते हैं, अपने बॉट को कोई नाम देना चाहते हैं तो वो आप दे सकते हैं, बॉट का आइकन भी दे सकते हैं। बाकी की फील्ड्स को स्किप करते हुए मैं नीचे save and send test request पर क्लिक करूंगा तो एक टेस्ट मैसेज जैसा कि आप लोग देख पाएंगे तुरंत यहाँ पे आ गया, hello team, we have a new task, task details, task name Pabbly Connect error, description Pabbly Connect is not working properly, due date 2023-406, okay thanks. एकदम परफेक्ट मैसेज आया है इस चैनल पे और इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि ऑटोमेशन हमारा सेट हो चुका है। वापस आना है Pabbly Connect पे, नीचे स्क्रॉल करके जस्ट हमें सेव पे क्लिक कर देना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होने वाली है। अब क्या होगा ऑटोमेटिकली, अब जैसे ही जाके आप अपने गूगल टास्क की जो लिस्ट आपने सेलेक्ट करी थी उस लिस्ट में कोई न्यू टास्क क्रिएट करोगे तो आफ्टर 10 मिनट्स ऑटोमेटिकली उस टास्क से रिलेटेड एक इस तरह का मैसेज आपके उस पर्टिकुलर चैनल पर सेंड हो जाएगा स्लैक के, जिसको भी आपने सेलेक्ट किया था। ओके, है ना, इस तरह का मैसेज होगा, पूरा का पूरा मैसेज सेम रहेगा, सिर्फ चेंज क्या होगा, टास्क का नाम, डिस्क्रिप्शन और ड्यू डेट जो आपने दी होगी टास्क क्रिएट करते वक्त, वही यहाँ पे वो डिटेल्स आ जाएंगी। ओके, इस तरह का ऑटोमेशन हम सेट कर चुके हैं। और ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect के हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्क फ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं Pabbly फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.